आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends इस question में हमें बता जा रहा है A force of 100 Newton displaces an object through 0.2 meter and does work of 10 joule What is the angle between the force and the displacement तो यह options है इन में से एक option सही है जो हमने choose करना है ठीक है तो यानि कि force or displacement जो है वो अलग-अलग angle पर हो सकती है तभी हम से angle पूछा जा रहा है ठीक है ना तो हम general case लेते हैं तो हम एक force vector बनाते हैं हम लेट कर लेते हैं कि यह force vector है ठीक है यह force vector है और यह एक displacement vector है ठीक है यह displacement vector है और इन के बीच का angle जो है इसको हम theta ले लेते हैं ठीक है तो work done इस general case में work done का formula क्या होता है तो वो होता है w w is equal to f इन्टो एस इन्टो कॉस थीटा ठीक है तो अब हम इस formula को लगाएंगे हमें सब कुछ पता है work given है 10 joule तो work का वैली हम डाल देंगे यहां पर तो 10 joule is equal to force का वैली गिवन है 100 newton इन्टो इन्टो डिस्प्रीस्मेंट एस वी गिवन है 0.2 मीटर 0.2 मीटर ठीक ना इन्टो कॉस थीटा थीटा हमें पता करना है ठीक है तो यानि कि यहां से हो जाएगा 10 is equal to 100 इन्टो पॉइंटो पॉइंटो यह 20 हो गया तो 20 कॉस थीटा ठीक है तो यहां से कॉस थीटा क्या जाएगा कॉस थीटा हो जाएगा 10 अपन 20 क्रॉस मॉल्डिप्लाई करने पे 10 से यह कटेगा 10 बंजा 10 नीचे 2 डाजाएगा 1 अपन 2 हो गया तो इंप्लाई जाएग कॉस थीटा इस इकल टू हाफ तो थीटा कॉस इन्वर्स आफ हो गया तो यानि कि थीटा जो है इस इकल टू सिक्टी डिग्री हो गया क्योंकि क्योंकि पूचा गया था हमसे Angle between force and displacement vector ठीक है? What is angle between force and displacement? तो थीटा लिया था हमने यहां पर तो थीटा is equal to 60 degree तो अब हम options देखते हैं option 2 में 60 degree कहा हो जा रहा है बाकियों में कोई कुछ और value है तो में option 2 को चूज कर लेंगे तो यह हमारा final answer है Thank you for watching this video आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर